Hello students, once again welcome back to our channel. So guys, आप अपनी कमर कस लीजिए, टाइम आपके पास खाली बचे हैं 50 डेज। ओके गाइस, 50 डेज के बाद आपका एग्जाम होने वाला है। सो गाइस, हमने, हम कोशिश करेंगे कि आपको अपनी तरफ से हम बेस्ट दे पाएँ, ठीक है। तो गाइस, हमारी एप्लीकेशन के ऊपर आपकी मॉक टेस्ट सीरीज लॉन्च हो चुकी है और आज उसके ऊपर आपको ऑफर मिल रहा है। क्या ऑफर मिल रहा है आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, नवरात्रि ऑफर चल रहा है। कूपन कोड लगाइए, आपकी, आपको 150 प्लस टेस्ट को आप एक्सेस कर पाएंगे सिर्फ 99 रुपीज़ में। सो गाइस, चलिए एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है। चलिए आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप 200 MCQs करेंगे आज की वीडियो में। टॉप 200 नहीं करेंगे बल्कि कुछ, कुछ क्वेश्चंस करेंगे आज की वीडियो में, देखते हैं कितने क्वेश्चन हमसे हो पाएंगे, ठीक है। तो गाइज ये समझ लीजिए आपके 10 में से 10 मार्क्स पक्के। और गाइज Computer Awareness में कंप्लीट आपको पढ़ा चुका हूँ, उसकी पी-, आपकी कंप्लीट आपको उसकी प्लेलिस्ट हमारे चैनल पे मिल जाएगी। उसके बाद आप, आप अपनी स्क्रीन पे और भी देख रहे होंगे कि हमने मैथ्स यहाँ पर कवर करवा लिया है, मैक्सिमम मैथ पोर्शन कवर हो गया है, बहुत जल्द स्टैटिक्स भी आपको कवर करवा देंगे। उसके साथ साथ गाइस आपको हम ये इकोनॉमिक्स भी आपका कंप्लीट करवा चुके हैं और जीएस का कुछ पोर्शन मैं कंप्लीट करवा चुका हूं। और गाइस आपके 200, कल ही मैंने 200 एमसीक्यू जो है हिस्ट्री जो फ्रीडम स्ट्रगल उसकी कंप्लीट करवाए हैं आपको। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की ज़्यादा हम ज़्यादा फालतू बातें यहाँ पर नहीं करेंगे। अभी तक चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नहीं कीजिए गाइज ये आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए जहाँ पे आपको कुछ टेस्ट की एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिल जाएगी, ठीक है। तो गाइस कुछ गलती अगर इसमें होंगी तो पहले ही मैं डिस्क्लेमर दे दूंगा, अगर कुछ गलती हो जाएगी तो कमेंट बॉक्स कीजिएगा, ठीक है। लेकिन फालतू कमेंट करने की कोशिश नहीं कीजिएगा, जिसका भी फालतू कमेंट आएगा उसके मैं, उसे मैं चैनल से बाहर कर दूंगा, मैं पहले ही आपको बता दूंगा, ठीक है गाइस। अच्छे से यार थोड़ा सा रिस्पेक्ट करना भी होता है, ठीक है। चलिए फालतू बातें अब नहीं करेंगे, देखते हैं पहला क्वेश्चन आपको बताना है which of the following are computers जिनको हम नंबर क्रंचर्स बोलते हैं। उन कंप्यूटर्स का नाम बोलना है जिनको हम नंबर क्रंचर्स बोलते हैं। सो गाइस क्या करना है आपने, आप गाइस कंजूसी क्यों करते हैं यार, आप, आप लाइक करने में कंजूसी, ऊपर से कमेंट करने में कंजूसी, फायदा क्या है गाइस, ठीक है। थोड़ा कमेंट कीजिए यार, अच्छा लगता है हमें भी कि यार हमें अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, हम भी और मोटिवेट होते हैं कि आपको और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाएं। और आपकी मॉक टेस्ट सीरीज तो स्टार्ट कर ली हमने, साइंस वाले सर से भी मैंने बात की, इकोनॉमिक्स वाले सर से भी बात की, अपने बिजी शेड्यूल से वो आपके लिए आज के बाद वीडियो लेकर आएंगे, कंटिन्यू वीडियो आपको मिलती रहेंगी MCQs पे। गाइस इतने ढेर सारे MCQs करवा देंगे कि आप थक जाओगे, बोलोगे सर बस कीजिए अब इतने MCQs करा लोगे क्या, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन आप इसका आंसर बताइए। ऑप्शन आपके सामने palm top computers, micro computers, macro computers, super computer and mainframe computer. So guys number crunchers कौन से कंप्यूटर को बोलते हैं वो आपको बताना है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर 4, यानी कि सुपर कंप्यूटर्स को अपन नंबर क्रंचर भी बोलते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस।
अगला क्वेश्चन देखिए, अब how many bits equal one byte, एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? Two bits, four bits, eight bits, sixteen bits और थर्टी टू बिट्स। तो गाइस वो वीडियोस देख लीजिए मेरी गाइस, उस वीडियो के बाद आपका आई डोंट थिंक कि आपको कोई भी क्वेश्चन इस वीडियो का छूटेगा, ठीक है, जो मैंने कंप्लीट करवाई है वीडियोस अपने चैनल पे। कितने बिट्स का एक बाइट होता है? तो गाइस आपको पता है कि एक बाइट जो मतलब के एक बाइट जो होता है, one byte is equal to four bits. कितने बिट का होता है गाइस? फोर बिट का हमारा एक बाइट होता है, ठीक है। एक मिनट, सॉरी गाइस, फोर बिट का नहीं बल्कि वो निबल होता है, ठीक है। One nibble is equal to four bits, तो एक बाइट जो होता है आठ बिट्स का होता है, ठीक है गाइस। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है ये हमारे पास, USB is a common interface. USB एक ऐसा कॉमन इंटरफेस है, ठीक है, जिससे हम कम्युनिकेट कर सकते हैं डिवाइसेस के बीच में, और जो हमारा होस्ट कंट्रोलर होता है उसके बीच में यह एक कम्युनिकेट कर पाता है यूएसबी के थ्रू, ठीक है। जैसे कि हमारा पीसी है, S is S in USB stand for. अब यूएसबी में देखिएगा अगर आपसे पूछी भी जाएगी किस तरह से पूछेंगे वो भी देखिए तरीका पूछने का किस तरह का है। यूएसबी की फुल फॉर्म आपको आनी चाहिए, आती है ये ऊपर फालतू पढ़ेंगे ही नहीं आप, ठीक है। एस का मतलब होता है serial, universal serial bus. So guys option number two will be your correct answer. ये पीडीएफ मैं आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। यूनिवर्सल सीरीज बोला मैं, सॉरी सीरियल है, ठीक है। चलिए, what is the extension of M S DOS, यानी कि Microsoft disk operating system command file, ठीक है। अभी यहाँ पे आपको उसकी कमांड फाइल जो होती है उसका क्या एक्सटेंशन होता है, dot T M P, dot B I N, dot D B F, dot C O M, dot C D O C. So guys जो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम की कमांड फाइल का जो एक्सटेंशन होता है फाइल का, वो रहता है गाइज हमारे पास डॉट सी ओ एम। याद रखेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर होंगे वो सारे आपके पिछले एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। वॉर्म जो होता है डब्ल्यू ओ आर एम, ठीक है, ये एक डेटा स्टोरेज टेक्नोलॉजी है जो प्रिवेंट करती है, that prevent the drive from erasing the data, जो आपकी ड्राइव को डेटा इरेज कर होने से प्रिवेंट करती है, उसको बचाती है। तो वॉर्म की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, write out read many, write once read more, write once read much, write hour read mode, write once read many. जिसको एक क्वेश्चन आता है उसका, इसको जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर कीजिएगा यार, कमेंट में कोई कंजूसी नहीं, ठीक है। इसका जो आंसर है वॉर्म का जो हमारे पास आंसर है गाइस वो है राइट वंस रीड मेनी, यानी कि आप एक बार लिख सकते हो लेकिन आप इसको बहुत बार उसको पढ़ सकते हो, ठीक है। चलिए, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है गाइस हमारे पास, which one of the following software application, इनमें से कौन सी जो सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन होगी, ठीक है, would be the most appropriate अगर आपको न्यूमेरिकल एंड स्टैटिस्टिकल कैलकुलेशंस करनी है, ठीक है, तो कौन सी एप्लीकेशन आपके लिए अप्रोप्रिएट रहेगी? Database, spreadsheets, graphics package, document processor या स्लाइड प्रेजेंटेशन। सो गाइस आपको पता है कि डेटाबेस, स्प्रेडशीट क्या होता है। जब आपको बहुत सारा आपके पास डेटा होगा उसको आप उसका आप डेटाबेस बनाएंगे। अगर आपको कोई कैलकुलेशंस वगैरह करनी है तो आप वहां पे किसका यूज करते हो, आप वहां पे यूज करोगे स्प्रेडशीट का, ठीक है गाइस। अगर आपको स्लाइड्स बनानी है तो आप वहां पे स्लाइड प्रेजेंटेशन का यूज करोगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, which among the following is not an input device. अब जो आपके पास ऑप्शंस दिए हैं इनमें से इनपुट डिवाइस कौन सा नहीं है। So guys light pen, plotter, track ball, microphone, keyboard. Guys आपको क्या लगता है कि इनमें से इनपुट डिवाइस क्या नहीं होगी? इनपुट डिवाइस तो आपको पता है कि इनपुट डिवाइस क्या होती है, ठीक है। लाइट पेन ये भी तो आपकी इनपुट डिवाइस है, प्लॉटर को छोड़ो, ट्रैक बॉल ये भी इनपुट डिवाइस है, माइक्रोफोन ये भी इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड ये भी इनपुट डिवाइस है। बोलोगे इनपुट डिवाइस कैसे है, ये तो ये तो कंप्यूटर के बाहर होता है। भैया बाहर होता है लेकिन ये इनपुट डिवाइस ही है। अब बचा हमारे पास प्लॉटर जो एक इनपुट डिवाइस नहीं होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अभी भैया यहाँ पे बोला गया है थर्ड जनरेशन कंप्यूटर्स में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज की गई थी? Transistor, is it clear, is it true, integrated circuits, vacuum tube, VLSI या सेमी कंडक्टर। तो गाइस क्या चीज जो है थर्ड जनरेशन कंप्यूटर में यहां पर यूज की गई थी, तो वो थी गाइस इंटीग्रेटेड सर्किट्स, ठीक है, आई सीज। तो आपको बताना है कि ट्रांजिस्टर कौन सी जनरेशन के कंप्यूटर में था, वैक्यूम ट्यूब, बस इन दोनों को बताइएगा कि ये दोनों कौन से कौन से जनरेशन के कंप्यूटर्स में थे, ठीक है। आई होप कि आपने अच्छे से पढ़ा होगा। तो ये क्वेश्चन देख लीजिए, आपको बताना है करेक्ट हायरार्की में क्या है, यानी कि अगर पहले छोटा है उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, या सबसे बड़ा छोटा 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 छोटा, ठीक है। ऑप्शन देखिए, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, zettabyte, ठीक है, exabyte, sorry exabyte, petabyte, zettabyte, yottabyte, ठीक है। तो कौन सा बाइट यहाँ पे आपको दिख रहा है कि कौन सी करेक्ट हायरार्की में है, यानी कि आपको सबसे पहले छोटा देखना है, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा। अब यहाँ पर देखिए, यहां तक देखिए आपको सब सेम दिख रहे होंगे, दिख रहे होंगे ना, ठीक है। अगर आपने पहले ही कोई ऑप्शन देख के टिक कर लिया जल्दी जल्दी में तो गए काम से, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये उसके बाद क्या होता है, X B, P B, Z B या वाई बी। सो गाइस देखते हैं इसका आंसर क्या है हमारे पास, ऑप्शन नंबर टू इसका आंसर है, ठीक है। यहां तक टेराबाइट तक तो बिल्कुल ठीक है, ठीक है। इसके बाद पी बी, एक्स बी, फिर जेड बी, लास्ट में होता है वाई बी, ठीक है। चलिए guys let's move on our next question.
Which of the following language can be read like regular English, इनमें से कौन सी ऐसी लैंग्वेज है जिसको हम रेगुलर इंग्लिश की तरह समझ सकते हैं? Pascal language, COBOL language, C language, programming language या बेसिक लैंग्वेज। तो गाइज कौन सी लैंग्वेज है जिसको हम रेगुलर इंग्लिश की तरह समझ सकते हैं? तो गाइज वो है कोबोल। कौन सी है? कोबोल लैंग्वेज है जिसको हम, जैसे हम इंग्लिश पढ़ रहे हैं ना, उस तरह हम उस लैंग्वेज को भी पढ़ सकते हैं। अब ये क्वेश्चन है, which one of the following software application, इनमें से कौन सी सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जो आपके लिए अप्रोप्रिएट रहेगी? गाइस ये पहले वाला क्वेश्चन आ गया है, चलिए यहाँ पर आ गया इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Let us सी कितने बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर करोगे, देखते हैं कितना सुनते हैं आप मेरी बात। अगर हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप कितना कुछ हमारे लिए कर सकते हैं। कितने बच्चे कमेंट करेंगे इस क्वेश्चन पे, let us see. In context of machine language, machine language के कंटेक्स्ट में which are the following statement, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है? मशीन लैंग्वेज में सिर्फ बाइनरी डिजिट होते हैं या बिट्स होते हैं, या इसको हम directly understand, it can not be directly understand by computer, इसको कंप्यूटर डायरेक्टली अंडरस्टैंड नहीं कर सकता है, इसको इसलिए ट्रांसलेटर की जरूरत पड़ती है, क्या ये ठीक है? या ये भी एक मशीन कोड होता है, या debugging is an issue attach to it, या मशीन लैंग्वेज का ऐसा डिबगिंग ऐसा इशू है जिसके साथ अटैच होता है, या none of the above. So guys machine language जो है इसे हम क्या कर सकते हैं, इसको डायरेक्टली कंप्यूटर अंडरस्टैंड नहीं कर सकता है, इसलिए इसको ट्रांसलेटर की जरूरत होती है। जैसे हमारे कुछ ट्रांसलेटर क्या होते हैं, हमारे इंटरप्रेट, ये असेंबलर होता है, इंटरप्रेटर होता है, ठीक है, ये हमारे क्या होते हैं, ट्रांसलेटर्स होते हैं, ठीक है। Whenever the text in a document moves to a new page it is known as, जब एक डॉक्यूमेंट में एक टेक्स्ट होता है जो किसी दूसरे पेज में मूव करता है उसे हम क्या बोलते हैं? Page layout, page break, page access, page facility, page indent. तो क्या कहते हैं हम उसे? जब कोई टेक्स्ट किसी डॉक्यूमेंट में, ठीक है, मूव करता है, when a text, when the text in a document moves to a new page, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे गाइस हम बोलते हैं पेज ब्रेक, ठीक है। जब कोई टेक्स्ट एक डॉक्यूमेंट में दूसरे पेज में मूव कर जाए उसे हम बोलते हैं पेज ब्रेक, ठीक है। पेज लेआउट का आपको पता है क्या होता है, पेज एक्सेस क्या होती है, पेज का इंडेंट कैसा है, कितना पेज आपको रखना है, ठीक है। तो पेज की फैसिलिटी जो उस पेज में फैसिलिटीज होती हैं वो क्या है, वो इनसे काम होता है। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए गाइस। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि इंटरनेट के फादर्स, फादर यहाँ पर कौन है? Adolf Garfield, Tim Berners Lee, Edward Tiff, Douglas Engelbart या विंट सर्फ। अगर आपने पढ़ा है अच्छे से तो आप इसका आंसर झट से कर देंगे। गाइस ये मैंने पढ़ाया भी है उसमें, जो हमारी वीडियोस हैं उनको देख लीजिए। तो गाइस इंटरनेट के फादर जो हैं वो हैं गाइस हमारे पास विंट सर्फ, ठीक है। डोगल एंगलबर्ट ने क्या बनाया है, क्या मुझे कोई बताएगा? और टिम बर्नर्स ली, गाइस ये क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं, क्या आप बताएंगे कि टिम बर्नर्स ली ने क्या आविष्कार किया है और डोगल एंजलबर्ट ने क्या किया है? चलो इसको बता देता हूँ। डोगल्स का माउस, ठीक है, जो माउस होता है ना, ये बनाया है डोगल्स ने। आप मुझे बताएंगे टिम बर्नर्स ली को किसके उससे जाना जाता है। अब इसमें से कौन सी ऐसी टोपोलॉजी है, ठीक है, जिसमें एक डिवाइस जो है वो दूसरी डिवाइस से कनेक्टेड होती है एक नेटवर्क में through a dedicated point to point link, जिसमें एक dedicated point to point link होता है। स्टार टोपोलॉजी, ठीक है, कुछ इस तरह की टोपोलॉजी होती है ये, ठीक है, स्टार टोपोलॉजी। मैश टोपोलॉजी जहां पे ऐसे होगा, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। उसके बाद हाइब्रिड टोपोलॉजी, बस टोपोलॉजी या रिंग टोपोलॉजी। सो गाइज आपको बताना है कि जिसमें क्या होता है, एक डिवाइस कनेक्ट होती है नेटवर्क के ऊपर किसी पॉइंट टू पॉइंट लिंक से, तो गाइज वो होती है मैश टोपोलॉजी। इस तरह की टोपोलॉजी होती है ये, ठीक है, इस तरह से इसमें वो बने होते हैं, ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट से ये जुड़े होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, विच ऑफ द फॉलोइंग, इनमें से क्या चीज एंटर करती है कंप्यूटर को किसी ईमेल के या फ्री प्रोग्राम के द्वारा, ठीक है, जब उसको हम डाउनलोड करते हैं इंटरनेट से और उसको बहुत सारा डैमेज हमारे कंप्यूटर में करता है। Time bomb, Trojan horse, worm, both one and two या वायरस। तो गाइज हम उसे क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं ट्रोजन हॉर्स। क्या होता है? Trojan horse. ऐसा लगता है कि ये हमारे लिए फायदे वाली चीज है, ईमेल में आता है, लगता है कि ये हमारे लिए कोई फायदे वाली ईमेल है, उसे हम ओपन करते हैं, ऑटोमेटिकली वो डाउनलोड हो जाता है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में और उसको बहुत ज़्यादा डैमेज करता है, ठीक है। इसको हम आसानी से क्या कर सकते हैं, इसको हम आसानी से पहचान भी नहीं सकते हैं कि हमारे कंप्यूटर में कोई चीज़ आई है। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, which is the new default document name in M S Word. जो एम एस वर्ड में नया डिफॉल्ट डॉक्यूमेंट जो बना होता है उसका नाम क्या रहता है? New document, one document, new doc, document new या डॉक्यूमेंट वन। सो गाइस आपने आंसर देख ही लिया है, तो डॉक्यूमेंट वन उसका नाम रहता है। इन विंडोज कंप्यूटर, विंडोज कंप्यूटर में deleted files are transfer to, जिस फाइल को हम डिलीट कर देते हैं वो कहां पर ट्रांसफर होती है? Trash bin, spam, junk, recycle bin, spam. इस क्वेश्चन का आंसर आप सारे बच्चे करेंगे, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर मैं बिल्कुल भी आपको दिखाऊंगा भी नहीं और आप इस क्वेश्चन का आंसर जरूर करेंगे, ठीक है। गाइस ये क्वेश्चन देख लीजिए, C, basic and COBOL and Java, ये कौन सी लैंग्वेजेस हैं? Assembly level, low level, high level, computer logic, machine language. So guys ये जो लैंग्वेज है ये है हमारे पास high level language. High level language यानी कि जिसको हम समझ सकते हैं, और लो लेवल लैंग्वेज जिसको कंप्यूटर समझ सकता है, ठीक है। असेंबली लैंग्वेज, लैंग्वेज क्या होती है? जिसमें कुछ सिंबल्स वगैरह होते हैं, ठीक है गाइज। चलिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The errors that can be pointed out by the compiler are.
उन एरर्स को जिनको हमारा कंपाइलर यहाँ पे क्या करता है, पॉइंट आउट करता है, उसे हम क्या कहते हैं, semantic error, memory allocation errors, logical errors, syntax errors, run time errors. तो उन एरर्स को जिनको कंपाइलर जो है यहाँ पे पॉइंट आउट करता है उन्हें अपन बोलते हैं सिंटैक्स एरर्स। क्या बोलते हैं? Syntax error. सो गाइस, हम कल की वीडियो में इससे आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। ये पीडीएफ आपको जैसे ही ये खत्म हो जाएंगे उसके बाद पीडीएफ शेयर कर दूंगा, और जो पिछले 200 एमसीक्यू जो हमने हिस्ट्री के पढ़े हैं उसकी पीडीएफ मैं आज शेयर कर दूंगा, ठीक है गाइस। तो वीडियो खत्म करते हैं गाइस। एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, हमारे टेस्ट को, हमारे टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कीजिए, बहुत ही सस्ते में आपको मिल रहा है guys. Thank you, God bless you all, जय हिंद।